आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गणेश चतुर्थी स्पेशल मोदक की रेसिपी, जो कि झटपट से बनके रेडी हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं मोदक। तो यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है, पैन में दूध डाल दिया और दूध को हमने बॉईल कर लिया है। जब दूध हमारा बॉईल हो जाएगा तो हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना। उसके बाद में मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून Ilayachi powder डाला, या फिर आप चार पाँच इलायची को कूट कर भी डाल सकते हैं। उसके बाद में मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप मिल्क पाउडर और इसको थोड़ा थोड़ा करके हम ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम ध्यान रहे कि इस टाइम पे ऑफ होनी चाहिए, अदरवाइज़ इसमें लम्स पड़ जाएंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम मिल्क पाउडर डालेंगे और साथ में हम इसको मिक्स करते जाएंगे। इससे क्या होगा ना, लम्स नहीं पड़ेंगे। अगर हम एक साथ सारा मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे तो फिर जो हमारा दूध है ना, इसमें बहुत ज़्यादा लम्स हो जाएंगे। और गैस की फ्लेम बिल्कुल भी ऑन नहीं करनी है अभी, जब तक कि अच्छे से मिक्स नहीं कर लेते। अब यहाँ पे हमने सारा मिल्क पाउडर डाल दिया, यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं इस तरीके से, जिससे कि जो हमारा लिक्विड बनेगा ना, बिल्कुल लम्स फ्री हो जाए। और देखिए यहाँ पे कितना रबड़ी के जैसा बैटर हमारा बन गया है। तो अभी हम इसको गैस ऑन करके पकाएंगे। तो गैस ऑन करके हम इसको पकाएंगे ना तो एकदम गाढ़ा हो जाएगा, एकदम मावे की फॉर्म में आ जाएगा। तो अभी हमने गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। अब हम इसको कंटिन्यूस चलाते हुए पकाएंगे, नहीं तो ये फिर से नीचे लगने लगेगा। इसलिए हमें इसका ध्यान रखना है कि बिल्कुल भी इसको छोड़ के कहीं जाना नहीं है, कंटिन्यूस इसको चलाते रहना है। और बहुत जल्दी बन जाता है, पाँच मिनट का टाइम लगेगा इसको बनने में। और यहाँ पे मैंने ना इस स्टेज पे यहाँ पे चीनी का भी आप यूज़ कर सकते हैं, दो से तीन चम्मच आप चीनी ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो मिल्क पाउडर होता है ना, वो ऑलरेडी थोड़ा उसमें मिठास होती है। तो अगर आप थोड़ा एडिशनल मिठास चाहते हैं तो यहाँ पे आप तीन से चार चम्मच के करीब या फिर एक दो चम्मच, जो भी आपको अपने अकॉर्डिंग डालना हो मीठा, वो डाल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो अभी इसको चलाते रहेंगे कंटिन्यूस। और जो गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल मीडियम या लो रखनी है, हाई नहीं करनी है। हाई करने से ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और आप इसको हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो अगर आप इसको हैंडल कर सकते हैं तो फ्लेम हाई करें, अदरवाइज़ लो या फिर मीडियम फ्लेम पे ही इसको पकाएं। तो देखिए अब यहाँ पे जो हमारा मिल्क पाउडर था एकदम गाढ़ा हो गया है, एकदम खोए की फॉर्म में आ गया है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमें ना बादाम की कतरन, यानी कि बादाम को बारीक बारीक कुतर के हमने इसमें डाल दिया, बारीक बारीक चॉप करके हम इसमें बादाम को डाल देंगे। इसको हम बादाम की कतरन इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमें बहुत ही ज़्यादा बारीक बारीक इसको कट किया है। उसके बाद में हम यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देन हम इसको निकाल देंगे एक प्लेट में। तो यहाँ पे जो हमने ये मावा बनाया है सारा हम इसको निकाल देंगे एक प्लेट में और ठंडा होने तक का वेट करेंगे, जब तक कि इतना ठंडा हो जाए कि हम इसको हाथ से टच कर पाएँ, बट बहुत बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो अभी थोड़ा थोड़ा गर्म है, इसलिए हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे एक बार। और फिर थोड़ा सा हाथ में घी लगाएंगे और उसके बाद में मोदक बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपके पास mould है तो बहुत ही ईजी है, तो इससे क्या होगा ना, mawa modak ईजीली बना पाएंगे mould से। बट अगर mould नहीं है तो आप इस तरीके का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने एकदम राउंड सा इसको सर्कल बना लिया है। उसके बाद में बॉल, जब हम इसको गोल बॉल बना लेंगे फिर थोड़ा सा ऊपर से इसको लंबा बनाना है और इस तरीके से शेप बन जाएगी एकदम। फिर उसके बाद में हम यहाँ पे एक फॉक लेंगे और फॉक की हेल्प से इस तरीके से निशान बना देंगे।
जैसे कि mould से, mould में निशान आते हैं ना modak के, उस तरीके से बन जाएँगे। तो यहाँ पे हम आ, मतलब इस तरीके से भी modak बना सकते हैं अगर mould नहीं है तो, और mould है तो फिर बहुत अच्छी शेप आएगी हमारे modak की। और देखिए यहाँ पे जो मेरा modak है वो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसको प्लेट में रख देंगे। बाकी के modak भी हम सेम इसी तरीके से बना के रखेंगे। देखिए इस तरीके से फॉक से डिज़ाइन बनाएंगे ना तो बहुत अच्छे से डिज़ाइन आ जाएगा। और यहाँ पे मैंने सारे modak को बना के रेडी कर लिया है। अब देखते हैं, मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो और बहुत ही ईजिली बन जाते हैं। अगर आप अगर आपके पास टाइम बहुत कम है, आप झटपट से modak बनाना चाहते हैं तो आप इस, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.